राम ने चार-पाँच बार गीता ज्यान उपदेश दिया, तो एक तो अरणी कांड में है, वो लक्ष्वन को उपदेश दिया है, एक लंगा कांड में है विभीष्ण को, तो इस समय मैं विभीष्ण वाली बात कर रहा हूं, दसहरा निकल गया, रावन रथी विजयर भीरत रगवीरा देख विभीषण भयाव अधीरा विभीषण ने देखा के रावन तो रत्त बैठा हुआ है और जो रामचन जी है पैदल जूते भी नहीं है पैर में और कवच भी नहीं है उनके पास कुछ भी तो भी अधीर हो गया है कैसे जीतेंगे रावन को अधिक प्रीति मनभासंदेहा बंदी चरण कहसा हित सनेहा राम से इतना ज्यादा अट्रेश्मेंट था इतना प्रेम था राम का तो बड़े बंदना करके बहुत प्रेम से बोला नात नरत नहीं तन पद त्राना के ही बिद्ध जीताव वीर बल्वाना यह बगवान ना तो कोई राथ है ना पद में त्राना पद में को जूते पैर में जूते भी नहीं है और तन भी नंगा है तन पद को धकाल में नहीं है आप कैसे जीतोंगे महाबली को सुना हु सक्खा कह कृपा निधाना यही जाय हो यह सो चंदन आना जिससे जीता जाता सक्सित मिलती है वो रथ दूसरा होता है अब वो बताते हैं कि आगर तुम्हें जिन्दिगी में किसी भी जगह सक्सित पानी है कुछ भी पाना है तो कैसा रथ जो है ना और चुम्हें सोर्ज धीरज ट ही रत चाअ का स्क्ष्ट शेल द्रण धजा पताका . पहले शॉर्य और धीरज यह दो रत के पहिये होने चाहिए मैं तुना जुछिन न है और धैरी होना चाहिए मंन भी डिस्रेप नहीं होना च Records अगर आपका मंन डिस्रेप हो गया तो आप गये और शायरित होनी चाहिए पहले से । ताकत दोत अपने पास आप होनी चाहिए तो तुमारे अंदर शायरि और धैरा हो कि इडिय हो तो पूलते हमें सक्त्न कहा हूं कम थैंट। सत्य और शील यह बहुत इंपॉर्टन्ट है कि मतलब आदमी जो से आपनी जितना प्रॉब्लम करता है इनको खोगे करता है सौरब धीर सौरज धीरज तेहिरत चाका सत्य शील द्रण धजापता का बल विबेक दम परहित घोरे चार घोड़े लगे उस रत्म वह कौन से चार घोड़े हैं बल आपके अंदर ताकत तो होनी चीज़ा सबसे बड़ी चीज़ा है विवेक आपको बुद्धी जह सीध्या रश्रल करें महला हमेशा ध्यान रखना चाहिए कि विवेक हमारा कैसे काम करता है कि आपके जो अनकॉ सबकॉंसस माइंड से सबकॉंसस माइंड में जो चीज़ा आती जाती है आती रहती है वह स्टोर हो जाती आपके मेमोरी में और आप जब भी कोई प्रियंट सेच्वेशन में आते हो अब युद्ध में तो प्रियंट सेच्वेशन में एक्ट करना है उस समय आपका जो मन है जो बुद्धी है वह क्या करेगी जो मेमोरी में प्रोल्ड है उससे से से लिए लॉजिक और दिसें बताइगी टो इसलिए संस्कार के जहें इंपॉर्टेंस जादा है करते हैं उनका बेटा बला संसकारी है संसकारी ग कशहों से आपने बचपन से जैसा कि आगी से आप जाल्रों व्ल्यूकर श्र३ाह के दिश्वाले में, भी व्ल्हाल, व्लूर्विएक समस्ते के दो काया ऐंगत। एक हड्युकै ऐत्मान को अपने कुर दिश्वालोन के दो दूदिया जो हुआ, जो डोड़िया है ! नूड़िया है दो दूदिया है ! लेज़ा डूसरों आगपर गोड़ा। Aramad oui the way ुजभा पर्ष Indian अगर तुम्हें का जो होको एंगे我說 वह के अगर झान करें तो तुम्हें को हमारी चन्निंस करने की है तो तभी तुम्हें दूसर जाइप करें तो यह गोड़े हैं च्छमा क्रपा समता रजुजोरे और रसी गोड़े को किसे बांधे है च्छमा अगर आप कोई बात इस्टिक करके बैठ गए तो वेकार है तो आलवेज फॉर्गेट इन फॉर्गिव आप जी च्छमा अगर आपके दिमाग में रहती है जो जिसने कुछ आप बैलेंस बना के रखो किसी एक तरफ नहीं जुको नहीं बैलेंस बनाके रखो तो यह रस्यां है घोड़े की खीतत में करेंके लिए जाथ भल विदेख लूप्र हीत गोरे शमाखरपा समताार जुजोरे रसी उसी से जुड़ी है इष्य भजन सारथी सुजाना वीरति चर्म संतो शक्रुप्णा। इश भजन सार्थी सुझाना, इश भजन वही तुम्हारा सार्थी है, इश भजन क्या होता है इश भजन को हम सोचे हैं, इश भजन के वर राम नाम करते रो या भजन गाते रो वह इश भजन का मतलब इश भजन नहीं, इश का भजन का मतलब है कि आपका फोकसिंग, आप तो मेलली आपका जो फूकस है तो ही बहुत बड़ा शार्थी अगर आपने फोकसिंग करने चीजा क्यों जाये लगा। तो कोई फाइदा ही नहीं है तो सिद्धा इस भजन सारती सुजाना वीरति चर्म संतोशक्रपाना आपका चर्म क्या है चर्म क्या होता है कि जो आप पूरा घोड़े पर चर्म डालते हैं ना वह जो है तो वो जो है वह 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 वीरति आपको किसी दूसरी से अटेच्मेंट नहीं रहा चाहिए वीरति चर्म , अगर अटेच्मेंट हुआ तो वह भाग जाएगा ऑपका तो मिलम यह मीलिया आपका डावर्चं होने ही नहीं चीए अगर एक एट्रेच्मेंट होगा तो आ तो सिचिएशन आगे उसे अक्सेप्ट कर लो, संतोष का मतलब यही है, जो सिचेशन उस समय है अग्सेप्ट कर लो उसी समय तुम्हें एक्ट करना है, इरिटेशन नहीं हो नहीं दिमाग में हमें यह चीज नहीं मिल पाई यह अम नहीं कर पाई वह कर पाई तो संटो जो है situation वह अगसेप्टेंस जहना उसको आप दिमाग में रख लोगे वीरतिचर्म संटोशिक्रपाना दान परसू बुदि सक्ती प्रचंडा दान परसू आप पश्चादक इनकम को फर्षाव यह तो पन्यान को सब सब भार जाना और्यक्षों उसका पर्षाव। निसाल जरलन आख परो सुन भुद्ध शक्ति प्रिशमलिर्टील तो्मारीय अप्नी बुद्धि अपना ज्यान पहीर बहुत बढ़ी शक्ति भाकि इıt माते ख छियां तो सिक्टि वहीर सबसे बढ़ी स्क्ति के इतलत वारा विज्ञान कथिन गोदन्दा आपके जो विज्ञान आपके दिमाग में है स्ष्ष्ट विज्ञान वहीं कोधंड है। वहीं बज्र है। आपके अंदर ज्ञान विज्ञान विज्ञान यह सब रहना चाहिए उस से विएक ब्रिवेक जो जरूरी यह बेसिक थी है, बाकी सब्चियं तो मैट्रियल से अमल अचल मन त्रोन समाना सम जमनिय में सिली मुखनाना अमल अचल मन त्रोन समाना त्रोन मनी का होता है तरकस आपका पीछे जिसने बान रखते हैं आपका अमल मन हो और अचल मन हो चलाय मन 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 नहों और अमल हो कोई पॉलुटिड मन नहों को दिमांगे डिस्टॉर्टिड मन अमल अचल मन त्रोण समाना वही तुम्हारा तरकश है आपने को कितना कंट्रोल कर सकते हो और नियम कि आपने रूल बना रखें जिसके रूल के साथ से जता है सम जम नियम सिली मुखनाना वही बान है इसे मिसाइल से जो तुम छोड़ते हो क्योंकि मिसाइल जिता कंट्रोल में रहे और उसके पाटिकलर रूल पर जाएंगे आपने रूल पना लिए ऐसा होगा तो ऐसा होगा तो ऐसा करेंगे समया प्लो 귀여 और आपके कवच आपका क्या है गयार का है अभी दक्राइब कवच है कौना इता हूँ जन्नल प्राहमन नहीं कौई जनल भार्मनना मत्लम्न ने इसका कंद आपका क्या है? अगर इनके पैरों की तूजा की है, मतलब यह आपके फिवर में हैं, तो आप प्रोबलम में फसोगें, निका ग्यान इन्हों आप इसात्र से लिया हुआ है, क्योंकि आपने इनकी रिस्पेट करी है, तो इन्होंने अपना सब कुछ दिया है, जिसको आप रिस्पेक्ट से ही इसके बराबर जय के विजय का कोई दूसरा उपाय दिए। वह अपने को मानेगा भी नहीं शत्रू, आप लड़ना भी पढ़ रहा है तब भी आप उसको शत्रू नहीं मानदो, उसका कोई शत्रू नहीं होगा, उसको भी आप कल्यान करना चाहोगे। अगर धर्व में ऐसा रत है, महाजय संसार रिपु, जीत सकै सोबीर, जाके असरत हो ये द्रड सुनहु सखामत धी। ये जो संसार है यही महाजय रिपु है। ये संसार और बड़ा मुश्कल होता है को संसार में बन जाता है। बहुत सारी थीया जो हम अटेच्ट सोबीर। अगर आपने मन को जीत के संसार में अटेच्मेंट नहीं रहे, उसी को जीत लो अगर तुम। जिसका भी ऐसा रत हो तो तो हमेशा वेगी सुनि प्रभु बच्चन विभीषान हरस्य कहे पदकंग एही में से मोहियों पुदे से हूं रामक्रपा सुखपन तो फिर विभीषान ने उनके चरन पकड़ लिए भगवन आपने चलो हमने कुष्चन किया इसी प्रस्ति या इसी बहाने आपने हमें इतना जभाए ज्यान दे दिया कम से कम इसे बढ़िया तो कम से कम हमा ये फाइदा हो गया कि हमें ज्यान तो मिला बेसिकली चीज यही है क कि हम उनको समझें और उसको